हेलो दोस्तों, मैं हूं इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त आयान। आ गया हूं फिर से एक नई और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रहा था समझने में कि क्या-क्या documents लगेगा आपको कुवैत में एंट्री करने के लिए। तो ये पूरा पूरा वीडियो है documents के ऊपर कि आपको कौन-कौन सा documents अपने पास रखना है और कौन-कौन सा app अपने पास रखना है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, चलो मैं बात करता हूँ अब app के बारे में। app आपको जो सोलंकी app है वो लॉगिन होना चाहिए, ठीक है। दूसरा आपको immune या फिर कुवैत आईडी, दोनों में से मोबाइल कुवैत आईडी या immune आईडी दोनों में से कोई एक भी होगा तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कुवैत में एंट्री लेने के लिए। ओके, चलो मैं बात करता हूँ R T P C R test के बारे में, ठीक है। जो भी आप R T P C R test कराओगे उसका जो वैलिडेशन होगा वो आपको बहत्तर घंटा तक होगा, ठीक है। तो मान लो अगर आज आपका फ़्लाइट है तो आप फ़्लाइट से छः घंटा दस घंटा पहले आप अपना R T P C R test करा के अपने पास रख सकते हो। R T P C R के टेस्ट जो कराओगे उसमें आप अपना जो पासपोर्ट नंबर है वो ज़रूर डालना, और अगर ट्राई करना कि civil ID number है वो भी डालने के लिए, अगर वो भी होगा तो बहुत अच्छा होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर civil ID डालने का ऑप्शन नहीं आता है तो पासपोर्ट नंबर आप ज़रूर डलवाना। ओके, मैं बात करता हूँ फ़ोटोकॉपी आपको क्या क्या रखना है। जितना भी app है उसका आप स्क्रीनशॉट लेके फ़ोटोकॉपी करवा लेंगे दो दो, ठीक है। और R T P C R का भी दो दो फ़ोटोकॉपी करवा लेंगे, ठीक है। आने के बाद आपको जो आपने इंडिया में पी सी आर टेस्ट करवाया है वो चेक होगा, और इंडिया के एयरपोर्ट पे भी आपका R T P C R check होगा, ठीक है। अगर आप वैक्सीन फुल वैक्सीनेटेड हो तो आपको वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधे एंट्री कर सकते हो और आप अपने रूम जाके सात दिन के लिए होम क्वारंटाइन रह सकते हो। सात दिन के बाद आप एक पी सी आर टेस्ट आप कहीं भी करवा लेना, वो आपको immune app पे अपलोड करवा देना होगा, ठीक है। अब बात करता हूँ जो नॉन वैक्सीनेटेड बंदे हैं जिनके पास civil ID है, ठीक है, वो क्या करेंगे, उनको चौदह दिन का क्वारंटाइन होगा, ठीक है। सात दिन आपको होटल में क्वारंटाइन होगा और सात दिन आपको घर में क्वारंटाइन होगा। जाने से पहले कुवैत मुसाफिर app पे नॉन वैक्सीनेटेड और वैक्सीनेटेड दोनों को लॉगिन करना पड़ेगा, वहाँ पे पूरा फ्लाइट डिटेल डालना पड़ेगा। लेकिन जो नॉन वैक्सीनेटेड बंदे हो होंगे उनको दो R T P C R test का पेमेंट करना पड़ेगा कुवैत मुसाफिर साइट पे। हूँ कि सारी चीज़ें जो भी नॉन वैक्सीनेटेड है और वैक्सीनेटेड बंदे हैं उनको सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। अब भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। R T P C R test आप कहाँ करवाओगे उसके लिए आप कमेंट के नीचे अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखो, मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सा गवर्नमेंट अप्रूव्ड है इंडिया में हॉस्पिटल और वहाँ का एड्रेस दूंगा, आप वहाँ पे जाके R T P C R test करवा लोगे, ठीक है। आने वाले वीडियो में मैं बताऊँगा कि आपको कुवैत जाने के लिए कितना फ़्लाइट का जो प्राइस है वो कितना अभी आ रहा है, जो भी प्राइस होगा आपको पूरा मैं डिटेल में अच्छे से समझाऊंगा, बताऊंगा और ये भी सिखाऊंगा कि टिकट कैसे आप काटोगे आने के लिए। फिर मैं मिलता हूँ आपसे एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। मैं हूँ अयान और आप देख रहे हैं kuwait job update. अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको पूरी हेल्प की जाएगी, ठीक है। अपना और अपने फैमिली का ध्यान रखें, खुश रहे, अल्लाह हाफिज़।